Hello students, welcome back to my channel. Students, मेरे चैनल आनंद एजुकेशन में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। स्टूडेंट्स, I I hope कि आप सबकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही है। तो स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है कि मैं आप सबके लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के थ्योरी लेक्चर्स लेकर आती हूँ एसएसटी सब्जेक्ट के। तो उसमें आज का हमारा टॉपिक रहेगा मौर्य प्रशासन का, ठीक है। तो वीडियो शुरू करने से पहले स्टूडेंट्स, जिन भी स्टूडेंट्स ने मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है तो स्टूडेंट्स प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाले डेज़ की आपको वीडियोस इजीली मिल सके। And students please comment section में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगेगी। एंड वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो ये सारा टॉपिक अच्छी तरह से कहना क्लियर नहीं होएगा। ओके स्टूडेंट्स, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक रहेगा मौर्य प्रशासन। मौर्य प्रशासन में क्या क्या, किस तरीके से वहाँ का उस टाइम का एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था, वो सारा आज मैंने शॉर्ट फॉर्म में पॉइंट टू पॉइंट जो मेन चीज़ें होती है एग्ज़ाम्स के लिए वही मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ। तो इसमें फर्स्ट टॉपिक हमारा क्या रहता है प्रशासन में, सबसे पहले जो राजा राजा था, ये क्या था कि ये इसके अंदर कौन कौन से डिपार्टमेंट्स आते थे। ये प्रशासन सारा, सैनिक, न्यायिक, यानी किसी को कैसे न्याय देना है, सारी सैन्य व्यवस्था, सारे इसके आर्मी सिस्टम और प्रशासन, सारा एडमिनिस्ट्रेशन सारा एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम किसके अंडर था, राजा के अंडर। सेकंड एक आता है, एक मंत्री होते थे अमात्य। अमात्य क्या, वो कौन थे, जो कि प्रशासनिक अधिकारी थे, यानी कि जिन्होंने उस टाइम के सारे मौर्य काल के प्रशासन को देखना होता था कि सारा वर्क अच्छे से हो रहा है या नहीं, या म्यूनसिपल कॉरपोरेशन जिसको हम आज के टाइम पे बोलते हैं, वो सारा वर्क देखते थे अमात्य। आगे आ जाते तीर्थ, ये कौन थे, शीर्ष कर अधिकारी थे, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट है समाहर्ता। समाहर्ता कौन थे, जो राजस्व प्रधान थे, यानी कि जो क्या टैक्स कलेक्ट करते थे। इस टाइम पर टैक्स भी दो टाइप के थे, एक बलि और एक भाग टैक्स, दो तरह के टैक्स थे, ठीक है, एक बलि टैक्स था और एक भाग टैक्स था। नेक्स्ट थे सन्निधात्य कौन होते थे, जो कि राजकीय कोषाध्यक्ष, यानी कि पूरे राज्य सिस्टम का जितना भी इनकम होती थी, सारा इनकम सोर्स कह लो इस टाइम पे जिनको हम फाइनेंस मिनिस्टर बोलते हैं, मौर्य प्रशासन में उनको क्या बोला जाता था, सन्निधात्य। सीता सीताध्यक्ष कौन थे, जो राजकीय कृषि विभाग, जिन्होंने एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सारा देखना होता था, उसको बोलते थे सीताध्यक्ष। पान्याध्यक्ष कौन थे, जो कि वाणिज्य विभाग अध्यक्ष, और अक्षपटलाध्यक्ष कौन थे, जिनको हम महालेखाकार बोलते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। ये कुछ इनके मौर्य प्रशासन टाइम के कुछ मिनिस्टर्स थे जिनके अंडर क्या क्या वर्क थे, वो सारा यहाँ पे हमने डिफाइन किया है।
नेक्स्ट रहेगा सैन्य विभाग। अब आर्मी सिस्टम में उनका उनका मेन हेड कौन होता था, उसको बोलते थे सेनापति। आर्मी सिस्टम भी चार तरह की इनकी थी, एक पैदल चलने वाली सेना, हाथी जिनके साथ होते थे, एक वो, एक घुड़सवार और एक रथ, यानी कि चार तरह के सेना सेना प्रमुख सेना विभाग थे। जैसे कुछ सेन, कुछ सेना वाले सॉरी कुछ इनके अधिकारी किसमें थे, पैदल चलने वाले, कुछ हाथी लेकर चलते थे, कुछ घुड़सवार होते थे या फिर कुछ रथ लेकर चलते थे। ओके, नेक्स्ट रह जाता है अब न्याय सिस्टम, इनका जस्टिस सिस्टम कैसा था। जैसे न्याय सिस्टम इनका दो टाइप्स में डिवाइडेड था, जैसे एक था धर्मस्थीय और एक काटक शोधन। धर्मस्थीय में क्या था, जो दीवानी अध्यक्ष होता था, ठीक है। काटक शोधन क्या थे, जो कि फौजदारी अध्यक्ष को काटक शोधन बोला जाता था। नेक्स्ट रह जाते हैं इनके गुप्तचर। अब देखो गुप्तचर के दो टाइप्स में डिवाइडेड था। गुप्तचर एक तो संस्था एंड संचार। संस्था में वो थे जो एक जगह पर रहकर ही पूरी क्या करते थे, जासूसी करते थे, जिसको हम जासूस भी बोल सकते हैं। ओके, नेक्स्ट है संचार में कौन से थे, जो जगह जगह पर घूम घूम कर, एक जगह पर नहीं, एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी से तीसरी, ऐसे घूम घूम कर क्या करते थे, सारी इंफॉर्मेशन लेते थे, जिसको हम जासूसी कह सकते हैं। ये वो वाला डिपार्टमेंट था। ओके, नेक्स्ट आ जाता है फिर प्रांत। प्रांत को इस टाइम पे क्या बोला जाता था, चक्र। अब ये भी प्रांत भी किस तरीके से डिवाइडेड थे, जैसे उत्तरापथ डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग डिवाइडेड थे। उत्तरापथ में क्या था, तक्षशिला, दक्षिण पथ में स्वर्णगिरी, पूर्वी में यानी कि प्राची में क्या था, पाटलिपुत्र, और पश्चिम में अवंती, उज्जैनी और कलिंग और तोशाली। यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चंस बन सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है अब विषय। विषय का जो हेड होता था उसको बोलते थे विषयपति या फिर प्रादेशिक। अब विषय में क्या चीज़ थी, ये दस गांवों का समूह, इसमें क्या था, दस गांवों का समूह क्या कहलाता था, गोप। यानी कि एक एरिया विषय के अंडर अंडर क्या था, जहाँ पर दस गांव आ जाते थे, यानी कि टेन विलेजेस कम से कम, जब उनका ग्रुप बन जाता था तब उसको क्या बोलते थे, गोप। ओके, और गांव का मुखिया इस टाइम पे जिनको हम सरपंच कहते हैं, उस टाइम पे उनको क्या बोला जाता था, ग्रामिक। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, ये भी अच्छे से देखना, ठीक है स्टूडेंट्स। नेक्स्ट आ जाता है नगर प्रशासन। अब इनका नगर प्रशासन कैसा था, ये नगर प्रशासन कुछ इस तरीके से, जैसे इसमें क्या छः समितियां थी और हर एक समिति के पांच पांच मेंबर्स होते थे, ठीक है। टोटल कितने सदस्य थे, थर्टी। छः समितियों के हर एक समिति में पांच पांच मेंबर्स थे, टोटल कितने थे, थर्टी मेंबर्स थे। ये किसने बोला है, अकॉर्डिंग टू मैगस्थनीज के अकॉर्डिंग ये सारा चीज़ है कि मैगस्थनीज का मानना था कि मौर्य प्रशासन में जो नगर प्रशासन था, छः समितियां होती थी और हर एक समिति में उसके फाइव फाइव मेंबर्स होते थे, जिनको मिला के टोटल कितने बनते थे, थर्टी मेंबर्स।
नेक्स्ट है मौर्य अब समाज, इनकी सोसाइटी किस तरीके से की थी? कौटिल्य के अकॉर्डिंग क्या था? कौटिल्य कहता है कि जो मौर्य समाज था वो चार वर्णों पे डिवाइडेड था, जिसमें वही उसके वैदिक पीरियड के अकॉर्डिंग ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र चार वर्ण थे। लेकिन मैक्सनीज क्या कहता है? मैक्सनीज कहता है, लेकिन मैक्सनीज क्या कहता है? मैक्सनीज कहता है कि जो मौर्य काल था वो सेवन, सात वर्ग पे डिवाइडेड था, जिसमें था दार्शनिक, किसान, अहीर, कारीगर, निरीक्षक, सैनिक और सभा, सभासद। ये मैक्सनीज के अकॉर्डिंग मौर्य काल जो था वो सात वर्ग में डिवाइडेड था। ठीक है स्टूडेंट्स, नेक्स्ट है, नेक्स्ट स्टूडेंट क्या है कि कौटिल्य के अकॉर्डिंग क्या था? कौटिल्य कहता है कि मौर्य प्रशासन में दास प्रथा थी, लेकिन मैक्सनीज क्या कहता है कि इस टाइम पे दास प्रथा बिल्कुल नहीं थी। एंड मैक्सनीज कहता है कि स्त्री की स्थिति जो थी, वुमेन्स की कंडीशंस थी, वो पहले से अच्छी थी। जैसे आपने देखा कि हड़प्पन सिविलाइजेशन में इनकी कंडीशंस बहुत अच्छी थी वुमेन्स की, लेकिन वैदिक पीरियड में जब चार वर्ण आ गए तो उसके अकॉर्डिंग जो वीमेंस की कंडीशन थी वो थोड़ी सी डाउन चली, ठीक है। बट इस टाइम पे आकर जो वीमेंस की कंडीशन थी वो फिर से अच्छी हो गई। अब इस टाइम पे जो वैश्यवृत्ति स्त्रियाँ होती थी, वैश्यवृत्ति जो वीमेन्स होती थी, उनको क्या बोला जाता था? रूपा जीवा। ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। लास्ट में रहता है हमारा टॉपिक इस टाइम की इकोनॉमी, यानी कि अर्थव्यवस्था किस पर डिपेंडेंट थी, किस तरीके की थी। मौर्य प्रशासन के जो अर्थव्यवस्था का आधार वो क्या था? कृषि था, एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट थी। और इस टाइम पे टैक्स क्या रहता था? वन बाय सिक्स से लेकर वन बाय फोर पार्ट तक, ठीक है। यानी कि जितनी भी कमाई एक किसान करता था उसका या तो अपनी कमाई का छठा हिस्सा, सिक्स पार्ट, या फिर चौथा पार्ट किसको देना पड़ता था? राजा को देना पड़ता था, ठीक है। लास्ट नेक्स्ट क्या रहता है कि आंतरिक और बाह्य व्यापार, ये ज़रूरी नहीं था कि जो मौर्य प्रशासन अपने ही एरिए में ट्रेड करते थे, ये अपने एरिए से बाहर भी ट्रेड करते थे। इस टाइम के जो फेमस इंडस्ट्रियल एरिया या उद्योग क्या था? वस्त्र उद्योग, ठीक है, कपड़ा बनाने का इस टाइम पे बहुत ज़्यादा वर्क था। अब व्यापार में मुद्रा का प्रयोग होता था। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने देखा कि व्यापार के रूप में मुद्रा का नहीं, किसी चीज़ों का लेन देन होता था, या पशुओं का या गायों का। लेकिन इस टाइम पे आकर जैसे आहत सिक्के आ गए, आपको पता चला कि उसके उसके अकॉर्डिंग ही तो क्या था, मुद्रा का उपयोग होता था व्यापार करने के, ठीक है। टैक्स चोरी करने वाले को, अब एग्जाम्पली जो लोग उस टाइम पे टैक्स पे नहीं करते थे उनको वन बाय टेंथ यानी कि दसवां हिस्सा या फिर उसके अलावा मृत्युदंड दिया जाता था, पनिश किया जाता था कि जो भी टैक्स पे नहीं करता था, ठीक है। लास्ट में रहता है इस टाइम की प्रमुख जो बंदरगाह डॉक कौन सी थी, वो थी बड़ोच, ये भी इम्पोर्टेंट है। ओके स्टूडेंट्स, आई होप कि आप सबको आज का लेक्चर बहुत अच्छा लगा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताया करो कि आपको लेक्चर कैसा लग रहा है, ठीक है? तो नेक्स्ट मैं आपको, आपके लिए वीडियो लेके आऊँगी, उसमें हम करेंगे गुप्त साम्राज्य। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। एंड प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए एंड शेयर करना मत भूलिए एंड लाइक शेयर सब्सक्राइब तीनों चीज़ें करिए एंड प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स तक इस वीडियो को पहुंचाओ ताकि ज़्यादा स्टूडेंट्स जुड़ पाएँ और उनको भी इन वीडियोस का बेनिफिट मिल सके। ओके स्टूडेंट्स, ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye.